देखिए बात की जाएगी rainbow की। बहुत बचपन से हम पढ़ते आ रहे हैं इंद्रधनुष, देखते भी आ रहे हैं, ठीक है, उसी के बारे में बात करनी है। और शायद बचपन में कुछ और बताया भी किया होगा कि जब सूर्य की किरणें जो होती हैं वो बरसात के दिनों में, चूँकि वाटर ड्रॉपलेट्स बहुत सारी एटमॉस्फेयर में होती हैं, उनसे गुजरती हैं तो उनका रिफ्रैक्शन हो जाता है, रिफ्रैक्शन की डिस्पर्सन हो जाता है, डिस्पर्सन यानी अलग-अलग कलर्स में ब्रेक हो जाती हैं, तो वो एक rainbow फॉर्म होता है। इतना हमने पढ़ा है, ठीक है। और rainbow भी दो प्रकार के होते हैं, एक primary और एक सेकेंडरी। पहले तो देखते हैं किस प्रकार से ये रिफ्रैक्शन या डिस्पर्सन होता है। डिस्पर्सन का मतलब क्या होता है? सूर्य की किरणों का अलग-अलग कलर में ब्रेक हो जाना, ठीक है, ये डिस्पर्सन होता है। और रिफ्रैक्शन आप जानते हैं, ठीक है। देखिए जैसे मान लिया कि ये एक वाटर ड्रॉपलेट है, अभी हम रिफ्रैक्शन को समझा रहे हैं डिस्पर्सन कैसे होता है। ये एक वाटर ड्रॉपलेट है। देखिए rainbow को Hindi में क्या कहते हैं? इंद्रधनुष है, नाम सुना है? धनुष के आकार का क्यों बनता है वो तो बाद में बात करेंगे। देखिए होता क्या है, बरसात के दिनों में एटमॉस्फेयर में बहुत सारा मॉइस्चर होता है, वाटर ड्रॉपलेट्स होती हैं, होती हैं, पक्की बात है ना। कैसे सिद्ध करोगे? हैं? नहीं नहीं नहीं, बारिश खत्म हो गई और वाटर ड्रॉपलेट्स ऐसे हैं, कैसे सिद्ध करोगे? ऐसे ऐसे पियोगे बहुत सारा पानी आ जाएगा, कैसे सिद्ध करोगे? कैसे सिद्ध करोगे? एटमॉस्फेयर में वाटर ड्रॉपलेट्स हैं, इनको सिद्ध करने का तरीका क्या होता है? अरे तो होती हैं का तो <laughs> सिद्ध करने का जरूरत है, हैं? साइंटिस्ट बताए हैं। नहीं, मॉइस्चर दिखता है आपको, सिद्ध करिए आप। कपड़े टांग गीले हो जाते हैं। <laughs> वो एक अलग बात, वो इसे सिद्ध तो थोड़ी हुआ ना। हाँ नहीं, हम सिद्ध कैसे करोगे? दिखाई पड़ती है आपको? किसी छोटे बच्चे को बताना ये देखो वाटर ड्रॉपलेट है, कहाँ भैया है, ये देखो। देखिए कुछ नहीं है, आप, आप एक ग्लास में बर्फ़ रख दीजिए, स्टील वाले में भर दीजिए, तो आप देखेंगे उसके ऊपर मॉइस्चर आ जाता है, क्योंकि वो ड्रॉपलेट जो है जो है ठंडी होकर के जो चिपक जाती है, ठीक है। खैर उससे हमको मतलब नहीं है फिलहाल। ये एक वाटर ड्रॉपलेट है, ठीक है। अब सन की लाइट इन्फिनिटी से आ रही है, तो सिंपल सी बात है, parallel to the principal axis होगी। तो स-, पहले हम रिफ्लेक्शन की बात कर रहे हैं। सन की लाइट ऐसे गिरी मान लिया, मैं ऐसे लेके आ रहा हूँ, गिरे कि कहीं से भी आ सकती है ना। अब पैरेलल गिराना तो ऐसे गिराएंगे। अब देखो जब यहाँ पर इस सरफेस पे गिरी तो क्या होगा कि ये है आपका नॉर्मल, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है। देखो इस सरफेस पे गिरने पर होगा रिफ्लेक्शन भी, होगा रिफ्रैक्शन भी, मतलब लाइट इधर भी जाएगी और अंदर भी आएगी, समझ लीजिएगा, ठीक है। लेकिन हमको चूंकि रिफ्लेक्शन से मतलब है तो लाइट रिफ्लेक्शन हो जाएगा तो नॉर्मल की ओर झुक जाएगी ऐसे, ठीक है, ऐसे गिरी। मैं एक कलर की बात अभी कर रहा हूँ, अभी रिफ्लेक्शन को समझा रहा हूँ। जब इस सरफेस पे गिरी तो यहाँ भी एक नॉर्मल होगा, ठीक है। अब ये चूंकि ड्रॉपलेट बहुत छोटी होगी, वो छोटी होती है भाई, जो आपको दिख नहीं रही मतलब बहुत छोटी होंगी, ठीक है। तो ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंस इसका होता है ये क्रिटिकल एंगल से बड़ा हो जाता है, तो ये इसका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो जाता है, ऐसे हो गया। इसका मतलब क्या हमेशा rainbow बनता है? बरसात में हमेशा rainbow दिखता है आपको? इसका मतलब जब ऐसी सिचुएशन आती है तब बनता है ना। मतलब ये हम कहते हैं कि हमेशा rainbow बनेगा, तो भाई ये जब सिचुएशन आएगी कि ये क्रिटिकल एंगल से बड़ा होगा तब की बात है ना। अगर ये हमेशा होता तो हमेशा rainbow बना रहता। जब यहाँ पे लाइट गिरती है तो यहाँ पे नॉर्मल हो गया, अब लाइट नॉर्मल से दूर हटेगी ना, ये इधर निकलनी है तो नॉर्म, अगर ऐसे चलेगी सीधे हो जाएगी, ये दूर हट जाती है ऐसे। और यहाँ पर हम बैठे होते हैं, ठीक है, आँख ऐसे ही होती होगी, ऐसे ही ये बैठे होते हैं, तो हमको ये लाइट ऐसे दिखाई पड़ती है। अभी हमने कलर नहीं ब्रेक किया है, नहीं, डायग्राम तो ठीक बना है, गंदा बना हुआ है, ठीक है। अब हम इसको ब्रेक करने जा रहे हैं, कलर्स में ब्रेक करने जा रहे हैं, तो rainbow को हम, हम ज़रा वाटर ड्रॉपलेट को तो ड्रॉपलेट बनाने जा रहे हैं, मतलब थोड़ा सा बड़ी बनाने जा रहे हैं। वैसे बहुत लोग छोटी में ही बना देते हैं अच्छे अच्छे डायग्राम, ठीक है। क्या बताएं, भगवान मिलेंगे तो जब मास्टर बनाना था, थोड़ी सी कुछ बातें कर देते, थोड़ा सुंदर बना देते, बाल थोड़े से दे देते, थोड़ा लंबाई बढ़ा देते हैं, तो वो भगवान कहेंगे भाई तुमको हीरो ना बना देते तुमको, हैं, मास्टर ही बनना था ना। भगवान कहेंगे ये बताओ बाहर निकलता है तो अगर दस लोग मिलते हैं तो पांच लोग पैर छूते हैं ना आपके, हाँ तो इतना ही है, इतना ही पर्याप्त है, चुप जैसा है वैसा एक्सेप्ट कर, एक्सक्यूज मी। अब जरा सावधान, ये लाइट गिरी, यानी rainbow के लिए पहले तो बरसात होनी चाहिए, ठीक है, दूसरे सूर्य होना चाहिए। अब देखो ये नॉर्मल है, कहाँ से होकर नॉर्मल पास होगा, सेंटर से, हैं, इसको दिखा नहीं रहे हम जानबूझ, थोड़ा बहुत छोटा दिखाई दे रहे हैं। अब ये नॉर्मल की ओर झुक जाएगी तो एक लाइट ज़्यादा झुकेगी और एक लाइट कम झुकेगी, कौन ज़्यादा झुकी कौन कम झुका, रिफ्लेक्शन हो गया ना। नियमता भाई लाइट को ऐसे निकल जाना चाहिए था, सीधे सीधे नहीं निकली ना, यानी कि ये झुक गई, यानी इसको कहते हैं डिस्पर्सन, अलग अलग कलर में ब्रेक हो जाना। अब दो कलर हम दिखा रहे हैं, तो अब बताइए नीचे वाली कौन से कलर हो, ऊपर वाला कौन सा कलर है? भाई कम जो झुकेगा वो रेड है, तो यानी ये रेड कलर हो गया, ये वायलेट कलर हो गया, ठीक है। अब क्या होगा, देखिए ये ज़्यादा झुका है ना, अल्टीमेटली हर जगह ज़्यादा कौन झुकेगा, वायलेट। तो ये रेड ऐसे झुका, ऐसे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, मैं नॉर्मल दिखा नहीं रहा हूँ, और इसका भी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो गया, इधर रेड आ गया, इधर वायलेट आ गया, ठीक है, ज़्यादा झुक गया।
हमने डायग्राम बड़ा अच्छा बनाने की कोशिश की थी कि बड़ा घटिया बना हुआ है, ठीक है। अब यहाँ जब लाइट गिरी, हमने क्या कहा, इसका यहाँ टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो गया, टी आई आर हो गया। ये जब होता है ऐसा तब ऐसा होता है। हमने क्या कहा, हमेशा नहीं होता होगा ना भाई, हमेशा अगर होता तो बरसात के बाद rainbow हमेशा बनता, कभी बनता है कभी नहीं बनता है, ठीक है। नॉर्मल आप चाहो तो दिखा दोगे ऐसे, नॉर्मल इसका सबका दिखा दोगे, थोड़ा बहुत ही कंजस्टेड हो जाएगा इसलिए हम दिखा नहीं रहे हैं, आप मत दिखाइए, ठीक है। अब देखो जब यहाँ लाइट गिरेगी तो ये नॉर्मल है, ठीक है, ये नॉर्मल है ना, तो नॉर्मल से दूर हट जाना है ना, किसको ज़्यादा झुकना है, वायलेट को, तो वायलेट ऐसे हो गया और रेड ऐसे हो गया, ठीक है। यहाँ हम कहीं बैठे हुए हैं, यहाँ हम बैठे हुए हैं, ये कलर दो हमको दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। यहाँ बैठे हुए हैं, आपने इन लाइट को देखा, ये लाइट आपको दिखेंगे कैसे, इसको पीछे बढ़ाओगे ऐसे, इसको ऐसे पीछे बढ़ाओगे और इसको ऐसे बढ़ाओगे, ठीक है। तो ऊपर कौन सी लाइट जाएगी, रेड, और नीचे कौन सी जाएगी, वायलेट, ठीक है। ये आपको कैसे दिखती है, देखिए ये एक आर्क ये दिखा, थोड़ा रेड को दूर कर दो, एक आर्क ये दिखा, एक ये लाइट दिख रही है आपको, एक लाइट ये दिख रही है आपको, इसके बीच में और भी कलर्स दिखेंगे। तो इस प्रकार से आपको सातों कलर दिखाई पड़ते हैं। ऊपर कौन दिखता है, रेड कलर, नीचे कौन दिखता है, वायलेट कलर। ये जो rainbow होता है इसको primary rainbow कहते हैं। क्या नाम होता है, primary rainbow. यानी इसमें कितनी बार रिफ्रैक्शन हुआ, एक दो बार रिफ्लेक्शन हुआ और एक बार टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है। लॉजिक समझ में आया, ठीक है, नोट करिए इसको। डायग्राम थोड़ा बुक से भी देख लेना, उसमें ज़्यादा बेहतर समझाया समझाया गया होगा, ठीक है, नोट करिए। अब देखिए ये क्या कितने एंगल पे आपको मिलता है, सुनिए ध्यान से। अगर ये हॉरिजॉन्टल आप लाइन खींच दीजिए, ये हॉरिजॉन्टल लाइन, तो ये एक ही लाइन खींचिए, सॉरी एक ही लाइन खींचिए, अपनी आंख को हटा लीजिए रास्ते से, अपनी आंख को यहाँ रास्ते से हटा लीजिए। ये हॉरिजॉन्टल लाइन खींच दीजिए, ये हॉरिजॉन्टल इस सन वाली लाइट के पैरेलल है ना, ये रेड पड़ी और ये वायलेट पड़ी, वायलेट दूर पड़ रही है ना, ये 42 डिग्री होता है और ये 40 डिग्री होता है, यानी आपका rainbow rainbow 40 डिग्री से 42 डिग्री के बीच बनेगा, यानी आपकी आंख 40 से 42 के बीच में उसको देखेगी केवल, उससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। जब इतने डिग्री पे ये कंसेप्ट सब होगा तब आपको rainbow दिखाई पड़ेगा। समझ में आई बात नहीं आई है? यानी कि इसमें जो डिफरेंस होता है वो 40 डिग्री से लेकर के 42 डिग्री के बीच होता है। कुछ लोग 41 डिग्री से 43 लिखते हैं ये, लेकिन एनसीईआरटी ने शायद 40 से 42 लिखा हुआ है, ठीक है, क्योंकि एनसीईआरटी की ऑथेंटिक वैल्यू होती है तो 40 से 42 के बीच होता है। तो ये लॉजिक समझ में आया कैसे rainbow बनता है, इसको हम primary rainbow कहते हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें लॉजिक जो होता है एक्चुअल में समझिएगा, नोट कर लीजिए फिर हम बात करें, रब करें, ये एंगल जरूर याद कर लीजिएगा। देखिए एक्चुअली में एक ड्रॉपलेट थोड़ी होती होगी, हजारों लाखों ड्रॉपलेट होती हैं, ठीक है। तो होता क्या है, जैसे एक ड्रॉपलेट ये है, ठीक है, एक ड्रॉपलेट ये है, यहाँ पर आपकी आंख है, आंख कैसे बनाई जाए, ये आंख बना दी गई, ऐसे आंख, ऐसे ही ठीक है, ये आंख है। तो हो सकता है इससे जो लाइट दो निकली, भाई यहाँ से लाइट गिरी होगी, ठीक है, यहाँ पे गिरी होगी लाइट, सब में लाइट गिर रही ना, इससे रिफ्लेक्शन हुआ होगा अलग अलग कलर में। हो सकता है इसकी रेड आप पे पड़े और इसकी मतलब वायलेट आप पे पड़ रही है, अलग अलग कलर हो सकता है, कुछ रेड पड़ रही है, कुछ वायलेट पड़ रही है, तो इस प्रकार से अलग अलग कलर आपको दिखाई पड़ता है। डायग्राम बढ़िया नहीं बन सकता, इसलिए हम बना नहीं रहे, जानबूझ बस ऐसे रफ किए दे रहे हैं, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं primary rainbow. पकड़ में आया primary rainbow. अब secondary rainbow क्या होता है जरा समझिएगा। अगर कभी ऐसा हो, ये आपकी वाटर ड्रॉपलेट है और जब सनरे नीचे वाले पार्ट पे इससे गिरती हैं, पैरेलल नीचे वाले पार्ट पे, ठीक है, तो ये दो कलर ब्रेक हो जाएगा, ये नॉर्मल हो गया जाकर के सेंटर जाएगा ना, तो यानी कि ये कलर ब्रेक हो गया अलग अलग, जिसको डिस्पर्सन कहते हैं। ये कौन सा कलर होगा, नीचे वाला, अरे ये झुक रहा है ना, नॉर्मल की ओर झुक रहा है, तो ज़्यादा झुकेगा वो वायलेट, ये वायलेट हो गया, ठीक है। अब यहाँ गिरने के बाद क्या होता है कि इसका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कौन ज़्यादा झुकेगा, अब रेड को कम झुकना है, वायलेट को फिर ज़्यादा झुकना है, ठीक है। तो ये कौन सा कलर हो गया, रेड, ये कौन हो गया, वायलेट, ठीक है। अब फिर यहाँ पर गिरेगा, फिर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा। सन इधर है कहीं है, ये जब सन की स्थिति ये है, ठीक है। फिर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है, ज़्यादा कौन झुकेगा, रेड कम झुका, वायलेट ज़्यादा झुका, ऐसे, ठीक है। इसको बाहर कैसे निकालें, इसके बाद इसका रिफ्लेक्शन हो जाना है, इसमें ज़्यादा झुका दिया वैसे हमने, अरे ठीक है। और ये, ये नॉर्मल है ना, इसका ये नॉर्मल है, ये कौन है, रेड, ये कौन है, वायलेट। तो नॉर्मल से दूर हटना है ना, ये दूर हट गया रेड, ये दूर हट गया वायलेट, और यहाँ पर हम खड़े हुए, दोनों केसेस में आपकी पीठ जो है सन की तरफ होनी चाहिए, पीठ सन की तरफ होगी जाकर के। तो जब इसको ऐसे बढ़ाते हैं ना, ऐसे ऐसे और ऐसे, तो ऊपर कौन बनता है, वायलेट, नीचे कौन बनता है, रेड। तो इसमें वायलेट ऊपर होता है, रेड नीचे होता है। इसको secondary rainbow कहते हैं। क्या कहते हैं, secondary rainbow कहते हैं। डायग्राम समझ में आ गया ना, जहां से जहां से झुका है वहां से बना लो, बन जाएगा अपने आप। एकदम से अगर तुम ऐसे करोगे कि एक लाइन ऐसे गई है, फिर ऐसे ब्रेक हुई, फिर ऐसे घूमी है, फिर ऐसे लाइन खींची गई है, जहां जो लाइन खींची गई है तो ऊपर आपको वायलेट दिखाई पड़ेगा ऐसे, और नीचे रेड दिखाई पड़ेगा। ये रेड होगा, वायलेट होगा। ये secondary rainbow होता है और ये 50 से 53 डिग्री होता है। अगर हॉरिजॉन्टल से हम ऐसे करेंगे तो 50 से 53, मतलब 50 कौन होगा और 53 कौन होगा, जो दूर गिर रहा है वो पचास, ये तिरपन। तो देखिए ध्यान से, आप ने जब नीचे से देखना हॉरिजॉन्टल शुरू किया तो चालीस डिग्री से rainbow स्टार्ट हुआ, चालीस से बयालीस एक बना प्राइमरी और पचास से तिरपन सेकेंडरी। ये बड़ा फेंट होता है, बड़ा हल्का होता है, ये अक्सर नहीं दिखता है। और जो primary rainbow होगा उसी के ऊपर ही बना होगा, लेकिन ये बड़ा फेंट होता है, ठीक है, बहुत इसकी इंटेंसिटी कम होती है। चालीस से बयालीस के बीच में ज़्यादा इंटेंसिटी होती है, ज़्यादा डार्क दिखता है, तो ये आपका secondary rainbow होता है, ठीक है। मतलब पहले वाले में जो डिस्पर्सन था वो दो डिग्री का था, कितना था डिस्पर्सन? दो डिग्री का था, और इसमें कितना है? तीन डिग्री का होता है। डिस्पर्सन इसका तीन डिग्री का होता है। ये चालीस डिग्री से लेकर के बयालीस डिग्री के बीच होता है, ये पचास डिग्री से लेकर के तिरपन डिग्री के बीच का होता है, ठीक है। यहाँ पर रेड अप होता है और वायलेट डाउन होता है, यहाँ वायलेट अप होता है, रेड डाउन होता है। इसकी इंटेंसिटी इंटेंसिटी जो होती है मैक्सिमम होती है और ये बड़ा डिम होता है, इसलिए ये दिखता नहीं, अक्सर नहीं दिखता ये, ठीक है। बहुत ध्यान से देखने वाले दिखे, वैसे दिखता ये नहीं है, ठीक है,
rainbow कुछ rainbow कलर रिपीट भी तो होता है।
हैं?
और देखा था दोनों साइड रेड था और बीच में वायलेट था
नहीं तो वो बाई चांस की बात है, जो आपकी वाटर ड्रॉपलेट्स है ना उसमें लाइट तो ये भी गिर रही होगी, ऊपर वाली भी गिर रही होगी, ऐसा तो है नहीं कि बारी बारी गिरेंगी, वो लाइट रे कहेंगी पहले तुम ऊपर से जाओ फिर इधर से जाएंगे एक साथ, हैं?
रिपीट वही दिखते हैं रिपीट भी तो होता है।
हाँ तो वो तो भाई मतलब कई rainbow दिखेंगे ना, तो कई देख सकते हैं, कई देख सकते हैं, वाटर ड्रॉपलेट्स किस कहाँ कहाँ पे हैं वो देख सकते हैं, ऐसी बात थोड़ी है। अब आप पहले नोट करिए फिर बात करें। यानी सेकेंडरी वाले में दो दा दो बार जो है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है, और एक बार यहाँ पर, एक बार यहाँ पर, दो बार रिफ्लेक्शन होता है, और वहाँ पर क्या होता है, दो बार रिफ्लेक्शन, एक बार टी आई आर, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा कि किसमें कितने बार टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हुआ और कितनी बार नहीं हुआ, ठीक है। अब जरा समझिएगा, ये तो सेकेंडरी वाला हो गया। अब ये इसका जो शेप होता है वो कैसा होता है, कर्व के आकार का होता ना, सर्कुलर क्यों नहीं होता? सर्कुलर इसलिए नहीं होता है क्योंकि नीचे तो हम खड़े होते ना, अर्थ में ऐसे बनना चाहिए पूरा, इसलिए वो नहीं बनता है, आर्क टाइप का बनता है, ठीक है। ये इसका रीजन होता है। होता क्या है कि हमारी आंख यहाँ पर होती है, है ना, और समझिए हमारी आंख ऐसे कोन के आकार की है, एक कोन बना दीजिए इसको, ये कोन बना दीजिएगा, ठीक है, और ये आंख का सेंटर हो गया। अगर ट्वेंटी डिग्री पे कोन पे एक, एक प्रैक्टिकली समझिएगा, एक कोन है ये ऐसे कोन बना दीजिए, ऐसे कोन है मान लिया, ठीक है। तो कोन का अगर सेमी वर्टिकल एंगल ट्वेंटी डिग्री है मान लिया, तो ट्वेंटी डिग्री जितने भी इसके सरफेस होंगे ऐसे सब ट्वेंटी डिग्री होगा ना। तो एक्चुअली जैसे आप ये ऐसे हॉरिजॉन्टल देख रहे हैं और ट्वेंटी डिग्री अपनी आंख उठाइए तो ट्वेंटी डिग्री में बहुत सारी ड्रॉपलेट्स ऐसे होंगी, नहीं होंगी। प्रैक्टिकली समझिएगा, ये आपकी आंख और ये आप कोन बना रहे हैं ऐसे, तो कम ज़्यादा हो सकता है ना। अब ट्वेंटी डिग्री ऐसे करिए और ट्वेंटी पे ऐसे देखिए तो बहुत सारी ड्रॉपलेट्स होंगी, नहीं होंगी? नहीं, प्रैक्टिकली समझिएगा, मतलब समझिएगा जैसे वो जो कोन वाला आइसक्रीम वाला खाते हो तो समझ में आ गया, आ गया होगा ना, वो बिल्कुल टिप पे वो आपकी आंख लगी हुई है और ऊपर जो उसका बॉटम होता है वो चौड़ा कम ज़्यादा हो सकता है ना, नहीं हो सकता है। तो अगर उसके सेंटर पे आप एक सींक लगा दीजिएगा और उसका मान लीजिए कि सेमी वर्टिकल एंगल ट्वेंटी डिग्री है, मतलब सींक लगा के ऐसे सीधे रखिएगा और सींक सेंटर पे है बिल्कुल, यानी वो आँख की लोकेशन है, और ये ट्वेंटी डिग्री पे आप अपनी आँख को घुमा रहे हैं उसके बाउंड्री पे, सरफेस पे, जो आप ऐसे ऐसे खाते हो ना, ऐसे बाद में चबा डालते हो पूरा, याद आया ना कोन वगैरह, ठीक है। तो बड़ा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। तो ट्वेंटी डिग्री पे बहुत सारी वाटर ड्रॉपलेट्स हैं, यानी फोर्टी डिग्री पे, यहाँ पे फोर्टी डिग्री और फोर्टी टू डिग्री, तो फोर्टी डिग्री पे जितनी ड्रॉपलेट्स हैं वो क्या बनाएंगी, वॉलेट। फिर फोर्टी वन, फोर्टी टू पे रेड, और फोर्टी वन से फोर्टी टू सब कलर उसमें आएंगे जाकर के, ठीक है। तो कुल मिलाकर इसी में सात कलर बन जाते हैं, उसी एंगल बनेंगे। और जब पचास से तिरपन देखेंगे, भाई कोन को बड़ा कर दीजिए अपनी आंख को सेंटर ऐसे करके, ठीक है। तो अब पचास से तिरपन के बीच में देखेंगे तो पचास डिग्री पे रेड और तिरपन पे रेड, वायलेट ऊपर उसमें होता है ना, नीचे कौन होता है, रेड होता है, ऊपर वायलेट होता है। तो उसके बीच में सातों कलर आपको दिखाई पड़ेंगे, दिखेंगे नहीं सातों। मेन तो शायद कौन आरबीजी होता है, रेड ब्लू ग्रीन कौन होता है जो primary कलर होते हैं, हैं?
Red blue yellow red blue yellow Blue green.
और कुल मिलाकर इतना कलर का हमको जो भी होता है, अरे कोई बात नहीं, तीन primary कलर होते हैं शायद, होता है कुछ,
Green blue.
हाँ ये हो सकता हो, जो भी होता है, तो उससे हमको मतलब नहीं यहाँ पर है, ठीक है। वैसे तो एक्चुअली सही बता दें कि सन में कलर होते ही नहीं, सन की लाइट में कलर नहीं होते, क्योंकि वो इलेक्ट्रो नहीं, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है भाई, उसमें इलेक्ट्रिक कंपोनेंट है और वो अलग अलग वेवलेंथ होती है। जब हम स्पेक्ट्रम से पार कराते हैं या उसे प्रिज्म से पार कराते हैं तो प्रिज्म कलर में थोड़े ब्रेक करता है, वो अलग अलग वेवलेंथ की लाइट को अलग अलग डाल देता है जाकर की कि भाई पाँच चार हज़ार से सात हज़ार होती है कि चार हज़ार यहाँ पड़ेगी, चार हज़ार तीन सौ यहाँ पड़ेगी, तिरपन सौ यहाँ पड़ेगी, सात हज़ार यहाँ पड़ेगी, ठीक है। और वो जब हमारी आँख पे पड़ती है तो आँख उसका रिफ्लेक्शन करके रेटिना पे डालती है, रेटिना में जो कोन्स होते हैं, सेंसर्स होते हैं, वो दिमाग में भेजते हैं। दिमाग में जो हमारे न्यूरॉन सिस्टम है वो कलर को सेंस करता है, वो अलग अलग वेवलेंथ को अलग अलग कलर तो दिमाग हमारा सेंस करता है।
ठीक है। अब फिलहाल ये अगर यहाँ लिखोगे तुम जिसमें कलर होते ही नहीं है <laughs> तो एक्चुअली में कलर नहीं होते उसमें, वो तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है ना, ठीक है। तो फिलहाल तो यही अब पता था rainbow आएगा तो उसमें कलर होते ही नहीं है, ये तो हमारा दिमाग सेंस करता है, ठीक है। समझ में आ गई बात, नहीं आ गई? तो ये आपका rainbow का कंसेप्ट है, ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा डायग्राम की प्रैक्टिस कर लेना, चूंकि हमने बड़ा घटिया टाइप का डायग्राम बनाया था, लेकिन समझ में आ गया होगा ना, ठीक है। अच्छा एक चीज़ और होती है, ये जो डिस्पर्सन ऑफ कलर के बारे में जो हम बात कर रहे हैं, जब किसी <coughs> लेंस से लाइट को पास पार कराया जाता है, ये लेंस है, लाइट को पार करा रहे हैं इससे, तो lens is the combination of prism, lens जो है प्रिज्म का कॉम्बिनेशन है। तो सिंपल सी बात, जब कोई लाइट यहाँ गिरेगी तो प्रिज्म क्या करेगा, अलग-अलग वेवलेंथ में ब्रेक कर देगा। फिलहाल आप कलर कह सकते हैं। तो एक ज़्यादा झुकेगा, एक कम झुकेगा, यानी जो कम झुकेगा वो क्या होगा, रेड कलर, और ये क्या होगा। अब हम अपनी फ़ोटो खिंचवा रहे हैं यहाँ खड़े हुए, हमारे मुंह से लाइट गिर रही है, ठीक है, हम काले हैं तो कम लाइट गिर रही है, गोरे हैं तो ज़्यादा लाइट गिर रही है, तो उसके लिए गोरा कर देते हैं, वो क्रीम व्रीम लगा करके, पाउडर वाउडर लगा कर रिफ्लेक्शन कर देते हैं, वो अलग की बात है। तो अब हम रेड हमारी इमेज यहाँ बनाएगा, वायलेट यहाँ बनाएगा, तो अलग-अलग कलर अलग-अलग बनाएंगे ना, इसको कहा जाता है क्रोमेटिक एबरेशन। क्या कहते हैं इसको? Chromatic aberration, chromatic aberration, aberration वर्ण Hindi में पता नहीं, नहीं इसमें नहीं होगा, सिलेबस हटा दिया गया था बाद में, सीबीएसई ने कभी नहीं दिया और <clears throat> state board में था ये, इसको क्रोमेटिक एबरेशन कहते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करें, तो गड़बड़ है भी, अलग-अलग कलर अलग-अलग मिलाएंगे जा करके। तो हम करते क्या हैं, देखो ध्यान से, इसको दो या दो से अधिक लेंस मिला करके हम बनाते हैं। हम चाहते हैं कि एक ऐसा लेंस कर दें कि इस वायलेट को घसीट के वहां ले जाए, ठीक है। तो दूर करने का की जिम्मेदारी किसकी होती है, कॉनकेव की। तो एक कॉन्वेक्स साथ एक कॉनकेव मिला देते हैं और इन दोनों को जाकर के एक ही पॉइंट पर वो मिला देते हैं, ठीक है। इसको एक्रोमेटिज्म कहा जाता है, एक्रोमेटिज्म मतलब क्रोमेटिक एबरेशन का मतलब होता है कलर का अलग अलग करना, वर्ण विक्षेपण कर देना, ठीक है। और इसका मतलब होता है सभी लाइट्स को एक जगह मिला देना, सभी कलर्स की लाइट को एक जगह मिला देना, ठीक है। इससे rainbow से मतलब नहीं है, मैं कलर ब्रेक करने का जो कॉन्सेप्ट था उसमें हम बात कर रहे हैं, समझ में आ गई बात। तो ये आपका rainbow का कॉन्सेप्ट है। Scattering of light क्या होता है, बचपन से पढ़ते आए होंगे ना। लाइट जब किसी नहीं, जनरली जो हम पढ़ते हैं कि लाइट जब एटमॉस्फेयर में प्रवेश करती है तो एटमॉस्फेयर के पार्टिकल से टकरा करके वो बिखर जाती है, यही पढ़ा है ना आपने, हैं? <laughs> ये गलत पढ़ा हमने, नहीं पढ़ाएंगे वही हम, लेकिन वो कंसेप्ट गलत है। लेकिन जनरली क्या होता है कि लाइट का एटमॉस्फेयर के पार्टिकल से गिर करके स्कैटर्ड हो जाना, बिखर जाना, उसको हम scattering of light कहते हैं। वर्ण विक्षेपण कहते हैं ना, क्या कहा जाता है? प्रकाश का प्रकीर्णन। अच्छा, वर्ण, वर्ण विक्षेपण वो होता है, वो जो अभी पढ़ा रहे थे हम, वो एक्रोमेटिक वो वाला, ठीक है। तो इसी को हमने पढ़ा है, यही पढ़ा है ना आपने। फिर उसमें कहा गया चूंकि वायलेट का ज़्यादा बि-, बिखराव हो जाता है नीले का, ब्लू कलर या वायलेट जो भी कहो, इसलिए आसमान नीला दिखाई पड़ता है। क्योंकि हमको आसमान नहीं दिखता है, हम जब ऊपर देखते हैं तो एटमॉस्फेयर में वो कलर देखता है प्रकाश का जो कलर ज़्यादा बिखरा हुआ होता है, वो कौन सा होता है? ब्लू कलर, इसलिए हमको आकाश ब्लूइश दिखाई पड़ता है, ठीक है। एक्चुअली में ऐसा नहीं होता है। <clears throat> होता क्या जरा समझिएगा। जब लाइट किसी मीडियम पार्टिकल पे गिरती है तो मीडियम का पार्टिकल यानी कि किसी एटम्स उसमें होंगे, उसके इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहे होंगे। तो जब लाइट इस पे गिरती है, ठीक है, तो लाइट बोले तो लाइट भी तो एक पार्टिकल है। बोले अरे <laughs> पहली बार सुना, फोटॉन कहते हैं उसको, और उसकी अपनी कुछ एनर्जी होती है। <clears throat> तो ये अपनी एनर्जी एच न्यू लेकर के आया और यहाँ पर स्ट्राइक किया इस एटम के बीच में, ठीक है। इस एटम के किसी एक, मतलब किसी एक एटम को, इस, इस, इस पार्टिकल के किसी एक एटम को उसने एनर्जी दे दी। अब एटम में क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहे थे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहे थे, वो एनर्जी किसी एक इलेक्ट्रॉन को गिरी, मिली। और जब इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिलती है तो इलेक्ट्रॉन क्या करता है, अपनी ग्राउंड स्टेट से एक्साइट होकर के हायर एनर्जी स्टेट में आ गया। ओ पैसा मिला, आओ चले चले होटल चले गए, खाएंगे जा करके वहाँ पर, कहें पाँच सौ रुपये एक दाल, पता पाँच सौ, नहीं नहीं नहीं, वो खा के ही आएंगे, लेकिन पैसा तो खर्च हो गया ना। तो ये इलेक्ट्रॉन अपनी ग्राउंड स्टेट से चला गया एक्साइटेड स्टेट में, और वहाँ थोड़ी देर तक वो रुका और रुक करके फिर अपनी पोजीशन में लौट के आया। तो जब लौट के आता है तो एनर्जी रेडिएट करता है, तो वो जो एनर्जी री रेडिएट करता है ना, बाहर निकालता है, इसी री रेडिएशन को हम क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं scattering of light. नहीं समझे? Scattering of light मतलब लाइट का मीडियम पार्टिकल पे गिरना, उस मीडियम पार्टिकल का लाइट का एब्जॉर्ब करना, एब्जॉर्ब करने के बाद उसकी एनर्जी को अपने हिसाब से री रेडिएट करना, इसी को कहते हैं scattering of light, ठीक है। तो थोड़ी सी कहानी scattering of light के बारे में पढ़ लेते हैं। स्कैटरिंग इज अ फिनोमिना, इसमें अजीब तरीके से इन्होंने डेफिनेशन लिखी है। स्कैटरिंग, तो लिखिए स्कैटरिंग के डेफिनेशन। स्कैटरिंग में लिखिए this is the phenomenon, this is the phenomenon in which light is deflected, light is deflected from its path, from its path ड्यू टू, ड्यू टू या due its interaction, due its interaction with the particles of the medium, with the particles of the medium through which it passes. Paragraph change करके लिख दीजिए और जो कि एक्चुअली डेफिनेशन जो है, मतलब मीडियम के पार्टिकल से वो इंटरेक्ट करता है, इंटरेक्ट करने की वजह से वो स्कैटर हो जाता है, मतलब वो बिखराव उसका हो जाता है, उसी को हम स्कैटरिंग कहते हैं। पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, when the light rays fall on the medium particle, जब Prakash किरण किसी, हो गया ना डेफिनेशन सुन में आ गई ना, when light ray falls on a medium particle, the medium particle absorbs it, medium particles absorbs it, then again it re-radiate, again it re-radiate, re-radiate it in different directions, re-radiate it in different directions, called scattering, called scattering. इसी को स्कैटरिंग कहते हैं। एक लॉर्ड रेले साहब थे, उन्होंने स्कैटरिंग को बड़ा ही ऑब्जर्व किया और एक कंसेप्ट देखा उन्होंने। देखिए, सावधान नहीं, सावधान नहीं बोला था उन्होंने, समझिएगा। उन्होंने कहा, देखा कि अगर मान लिया मीडियम पार्टिकल बहुत स्मॉल है, मीडियम पार्टिकल बहुत स्मॉल है, ठीक है, और वेवलेंथ ऑफ द लाइट बहुत ज़्यादा है, तो वेवलेंथ लाइट बहुत ज़्यादा होगी तो क्या होगा, वो लाइट वेव के फॉर्म में आएगी और इसको ऐसे क्रॉस करते हुए चली जाएगी, यानी इस मीडियम पार्टिकल से वो इंटरेक्ट ही नहीं करेगी। भाई मान लीजिए छोटा सा शहर है और आप बड़े लंबे चौड़े हैं, इतना बड़ा टांग आपकी यहाँ से कानपुर तक की लंबी, आप ठीक है, आप पता चला बड़े च-, बाईपास पे पैर रखे, एक पैर छोटे चौ बड़े चौराहे पे, एक शहर क्रॉस हो गया, शहर छोटा था, ठीक है। और आप तो उन्होंने कहा अगर मान लिया लंबी वेवलेंथ की लाइट है, ज़्यादा वेवलेंथ की लाइट है और मीडियम पार्ट के लिए स्मॉल है, तो उस, उसमें एब्जॉर्प्शन नहीं होगा, यानी लाइट रे इसके अंदर जाएगी नहीं, और जाएगी भी मान लिया तो ज़्यादा इंटरेक्ट नहीं करेगी। भाई मान लिया मीडियम पार्टिकल ऐसे और लाइट रे एक, एक, एक वाइब्रेशन में बाहर निकल गई। अब मान लिया शहर के अंदर आपको चलना है और आपको ट्राईसाइकिल दे दी जाए, आप कहें चलो बेटा, अब ट्राईसाइकिल की वेवलेंथ मतलब distance travelled in one rotation बहुत कम है, तो आपको ब-, बहुत बार मुड़ना पड़ेगा ना। और अगर मीडियम पार्टिकल लार्ज है और वेवलेंथ की कंपेरिजन में, और वेवलेंथ स्मॉल है, तो लाइट को इसके अंदर जाना ही पड़ेगा, और जब लाइट इसके अंदर जाएगी, बार बार इंटरेक्ट होगी, तो मीडियम पार्टिकल से टकराएगी, तो मीडियम पार्टिकल इसको एब्जॉर्ब कर लेंगे, तो इसका रेडिएशन ज़्यादा होगा, बशर्ते कि इसका तो अब मीडियम पार्टिकल तो एक साइज के है ना, अब ये तो है नहीं कि रेड कलर आया, वो रेड कलर आ रहा है, ये चाचा तुम आओ तुम मिलो आकर के इससे, ऐसा थोड़ी होगा। अब वायलेट की वेवलेंथ ज़्यादा है या कम है? वायलेट की वेवलेंथ कम है और रेड की वेवलेंथ ज़्यादा है। अब किसी मीडियम पार्टिकल से गुजरना है तो रेड ज़्यादा बार इसमें ऑसिलेट करेगा या वायलेट? रेड कम करेगा, रेड तो बाहर निकल जाएगा। तो वायलेट तो होगा क्या, वायलेट बहुत बार बहुत सारे मीडियम पार्टिकल से टकराएगा, और जब मीडियम पार्टिकल से टकराएगा तो मीडियम पार्टिकल क्या करेगा, उसकी एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेगा और बाद में हर डायरेक्शन में री रेडिएट कर देगा। तो ज़्यादा रेडिएशन किसका हुआ? वायलेट का। इसीलिए आपको क्या दिखाई पड़ता है? वायलेट दिखाई पड़ता है। वायलेट का रेडिएशन ज़्यादा हो गया ना। बात समझ आई नहीं आई? अब आप कहेंगे सब लाइट तो उतनी ही है, हो ये रहा है कि एक वेव जा रही है रेड की, ठीक है, और एक वेव जा रही है वायलेट की। वायलेट की जो वेव है वो इस मीडियम पार्टिकल से अंदर से गुजरी। अब मीडियम पार्टिकल ने इसको एब्जॉर्ब कर लिया और एब्जॉर्ब करके बहुत सारी डायरेक्शन में भेज दिया। अब पता चला उतनी ही वेव को दस, दस डायरेक्शन भेज दिया, तो आपको ज़्यादा कौन दिखाई पड़ेगा? वायलेट दिखाई पड़ेगा। इसलिए चारों तरफ हमको क्या दिखाई पड़ता है? वायलेट या ब्लू जो भी कहिए आप। इसीलिए हमको आसमान का रंग नीला दिखाई पड़ता है, ठीक है। तो समझ में आ गई बात नहीं आई? अब लिखिए Rayleigh's law, R A Y L E I G H, R A Y L E I G H, Rayleigh's law of scattering, Rayleigh's law of scattering. Rayleigh साहब ने कहा देखिए जो स्कैटरिंग होती है ना वो वेवलेंथ पे डिपेंड करती है। वेवलेंथ ज़्यादा तो स्कैटरिंग ज़्यादा। वेवलेंथ का मतलब क्या होता है? एक चक्कर में चली गई दूरी, अगर एक चक्कर में आप ज़्यादा दूरी तय करोगे तो आपको ज़्यादा मीडियम पार्टिकल से मतलब नहीं होगा ना, तो स्कैटरिंग नहीं होगी ना। तो लिखिएगा according to Rayleigh's law, according to Rayleigh's law of scattering, according to Rayleigh's law of scattering, मिला? हाँ, the intensity of the light, the intensity of the light of wavelength lambda, of wavelength lambda present in the scattered light, the intensity of light of wavelength lambda present in scattered light is inversely proportional, is inversely proportional to the fourth power of the wavelength, inversely proportional to the fourth power of the wavelength, यानी I proportionate 1 upon lambda to power 4, lambda to power 4। सावधान, रेड लाइट की वेवलेंथ बहुत ज़्यादा होती है, है ना, और उसकी पावर 4 करोगे तो ज़्यादा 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 4 गुना ज़्यादा, डिनोमिनेटर खूंखार तरीके से बड़ा हो जाएगा, तो वैल्यू भयंकर छोटी हो जाएगी। और रेड की कंपैरिजन में वायलेट या ब्लू कलर की वेवलेंथ बहुत कम होती है, तो इंटेंसिटी उसकी ज़्यादा होगी। यानी जिसका वेवलेंथ कम वो स्कैटरिंग ज़्यादा होगी। तो स्कैटर्ड, ये क्या बोला है, स्कैटर्ड लाइट की जो इंटेंसिटी है, अगर मान लिया लैम्डा वेवलेंथ की लाइट गिरी मीडियम पार्टिकल ने, मीडियम पार्टिकल ने उसको एब्जॉर्ब कर लिया, नहीं समझे, अब वो इतनी बड़ी वेवलेंथ की लाइट थी, एब्जॉर्ब तो कर लिया, अब निकल तो गए, अब रखे कैसे इसके अंदर, साइज इतना बड़ा निकल गए, सांप इतना बड़ा, तो क्या करेंगे, ऐसे ही उगल देंगे, जाओ यार। तो यानी medium particle red, red light को एब्जॉर्ब भी कर लेगा तो उसको ऐसे ही निकाल देगा, जाओ। और वायलेट को अगर एब्जॉर्ब कर लिया तो एंजॉय करेगा, आओ खेलें वायलेट के साथ, छोटा सा है ना वायलेट, तो वायलेट को खेलेंगे खूब कस के, और बाद में हर डायरेक्शन में उसको किक मारते रहेंगे, वो हर डायरेक्शन में स्कैटर हो जाएगा। तो ये लॉर्ड रेले का नियम होता है, समझ में बात नहीं आई, तो इतना ही आपको आएगा। लेकिन हम थोड़ा सा इसको अंदर जाएंगे इसके, ठीक है, इसके टाइप्स के बारे में बात करेंगे, वो आपके सिलेबस से मतलब नहीं है, ठीक है। अब देखिए स्कैटरिंग दो प्रकार की होती है, लिखिए टाइप्स ऑफ स्कैटरिंग, इससे आपको मतलब फिलहाल नहीं है, लेकिन अब कंपटीशन में आ भी सकता है। स्कैटरिंग दो तरीके से होती है, स्कैटरिंग, स्कैटरिंग देखो, स्कैटरिंग बोले मतलब समझिएगा, लाइट गिरी, लाइट बोले तो फोटान, फोटान गिरे, फोटान बोले तो मास पार्टिकल, उसमें मास होता है, एनर्जी होती है, और वो गिरी कहाँ पर, मीडियम में, मतलब मीडियम और लाइट पार्टिकल के साथ कोलिजन हुआ। तो कोलिजन दो तरीके का होता है, इलास्टिक कोलिजन और इन इलास्टिक कोलिजन। तो यानी कि स्कैटरिंग दो तरीके हो गई, इलास्टिक और यानी प्रत्यास्थ प्रकीर्णन, अप्रत्यास्थ प्रकीर्णन। तो पहला होता है इलास्टिक स्कैटरिंग, बिल्कुल आप कोलिजन तरह समझिएगा इसको। एक होता है इलास्टिक स्कैटरिंग, जब स्कैटरिंग बोल रहे हैं तो आप समझ जाइएगा कि ये हम कोलिजन की बात कर रहे हैं। और तो एक होता है inelastic collision, inelastic collision बोले तो स्कैटरिंग। दो प्रकार की स्कैटरिंग होती है, ठीक है। इलास्टिक कोलिजन में जो होता है वो size of the particle wavelength की तुलना में बहुत छोटे होते हैं, यानी यहां पर जो साइज ऑफ पार्टिकल होता है, size of medium particle, medium particle is less and less than lambda of incident light, incident light. आप प्रैक्टिकली समझिएगा, यानी इंसिडेंट लाइट की वेवलेंथ बहुत ज़्यादा है, तो जब मीडियम पार्टिकल के अंदर चली भी गई मान लिया, तो पार्टिकल से ज़्यादा इंटरेक्ट तो करेगी नहीं, वो पार्टिकल से बाहर निकल जाएगी, तो उसकी इंटेंसिटी में ज़्यादा फर्क नहीं आएगा, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात, इलास्टिक कोलिजन में एनर्जी सेम रहती है, और यहाँ फोटॉन की एनर्जी क्या है, एच न्यू, और एनर्जी सेम रही मतलब फ्रीक्वेंसी चेंज रही है, यानी कि नो चेंज इन फ्रीक्वेंसी, यानी उसकी फ्रीक्वेंसी में चेंज नहीं होता है, यानी no change in frequency. Short में हम बता रहे हैं नो चेंज इन फ्रीक्वेंसी कहिए या लैम्डा कहिए, हम्म, किसमें, of scattered light, of scattered light. Scattered light की वेवलेंथ में कोई फर्क नहीं पड़ता, क्यों? क्योंकि पार्टिकल का साइज बहुत छोटा है, वेवलेंथ बहुत बड़ी है। तो अगर रेले का नियम ही दे दें, देख लें, तो अगर वेवलेंथ बहुत बड़ी होगी तो उसका स्कैटरिंग नहीं होगी, ठीक है। और कुछ इसमें बत-, इसी को रेलेज स्कैटरिंग कहते हैं। क्या स्पेलिंग बताई, R A Y L E I G H, L E I G H, ये रेले, रेलेज स्कैटरिंग है, स्कैटरिंग, ठीक है। दूसरा होता है इन इलास्टिक, इन इलास्टिक कोलिजन कहिए या स्कैटरिंग कहिए, इसमें क्या होता है, उल्टा कह दीजिए, इसमें size of, size of medium particle जो है, मीडियम पार्टिकल जो है वो much greater and greater than lambda of incident light, incident light से बहुत बड़े होते हैं। अब देखो लाइट की वेवलेंथ बहुत कम है, लाइट की वेवलेंथ बहुत कम है और मीडियम पार्टिकल बहुत बड़ा है। लाइट को मीडियम के अंदर जाना भी पड़ेगा और कई वाइब्रेशंस कंप्लीट करने पड़ेंगे। भाई आप कहेंगे red colour, red colour medium के पार्टिकल अंदर गया, लेकिन एक ही वाइब्रेशन करके बाहर निकल आया। लेकिन यहाँ पे लाइट की जो इंटेंसिटी है वो, सॉरी, जो वेवलेंथ कम है, तो उसको मीडियम पार्टिकल के अंदर बहुत बार वाइब्रेट करना पड़ेगा, तो मीडियम पार्टिकल से बहुत बार मिलना भी पड़ेगा रास्ते में, बहुत सारे मॉलिक्यूल मिलेंगे और हर एक मॉलिक्यूल कहाँ जा रहे हो, हैं लाओ झोला लाओ दिखाओ, हाँ क्या है लाओ, दो निकालो इससे, टॉफ़ी निकाली, सब खा जाएँगे। तो मीडियम पार्टिकल क्या करेगा, उस लाइट की इंटेंसिटी को, उस लाइट को एब्जॉर्ब कर लेगा और एब्जॉर्ब करके उसको रीरेडिएट करेगा, ठीक है। तो ये आपका, अच्छा, चूँकि इन इलास्टिक में एनर्जी क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है, तो इसमें फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाती है, फ्रीक्वेंसी और लैम्डा चेंजेस चेंज हो जाती है, ठीक है। तो ये आपका और इस इफेक्ट को देखा था रमन साहब ने, ये रमन इफेक्ट होता है, रमन इफेक्ट, रमन इफेक्ट होता है। और रमन साहब ने इसको देखा था, क्या देखा था अभी उसके बारे में आपके यहाँ सिलेबस में नहीं है कि फिर भी बताएंगे, अभी बता करके छोड़ देंगे, नोट करिए इसको। देखिए रमन इफेक्ट क्या होता है। सबसे पहले तो बात लॉर्ड रेले की ही करते हैं। रेले साहब ने क्या कहा था कि अगर मॉलिक्यूल का साइज बहुत छोटा है और वेवलेंथ बहुत ज़्यादा है तो उस वेवलेंथ की लाइट स्कैटर्ड नहीं होती, मतलब मीडियम पार्टिकल से गुजरेगी, बाहर भी निकल जाएगी तो उसी वेवलेंथ की निकल के बाहर चली जाएगी, हैं? बाहर निकल के आएगी, कुछ नहीं बिगाड़ पाए, हम गए और चौड़े होके गए और निकल आए, इनके ऐसी तैसी बहुत इनके ऐसे देखे हैं। और अगर मीडियम पार्टिकल का साइज बड़ा है और वेवलेंथ छोटी है तो मीडियम पार्टिकल जैसे ही वो अंदर फंस गए तो मीडियम पार्टिकल लेके जूता उनकी धुनाई कर दिया, सब एनर्जी लूट ली और लूट करके सब खा गए, बाद में री रेडिएट कर दिया और वही आपको दिखाई पड़ता है। ये किसने कहा था? लॉर्ड रेले साहब ने बताया था कि वेवलेंथ कम होगी तो इंटेंसिटी ऑफ स्कैटर्ड लाइट ज़्यादा होगी। चूँकि वायलेट या यूँ कहिए ब्लू कलर की वेवलेंथ कम होती है इसलिए उसका स्कैटरिंग ज़्यादा होती है। अच्छा, यहाँ तक तो बात ठीक थी। रेले ने कहा कि समुद्र का कलर भी नीला होता है, समुद्र का कलर भी नीला होता है। क्यों? उन्होंने कहा होता क्या है कि जो कि आसमान का कलर नीला होता है और उसकी जो इमेज होती है वो दिखाई पड़ती है उसके अंदर, इसलिए समुद्र नीला दिखाई पड़ता है। सन 1921 में, शायद डेट आगे पीछे हो सकती है, रमन साहब बाय शिप आ रहे थे, तो रमन साहब ने समुद्र के कलर को ध्यान से देखा, उनको कुछ नजर आया, कुछ गड़बड़ है। भाई अब साइंस, साइंटिस्ट, साइंटिस्ट की आप ब्रेन है, उन्होंने कहा ये गड़बड़ है, ठीक है, यहाँ कुछ गड़बड़ हो रहा है कि केवल सन के कलर की वजह से या, या आसमान के कलर की वजह से नीला दिखाई पड़ रहा है। उनको कुछ ऐसी लाइंस दिखाई पड़ी जो कुछ उनका कलर चेंज था, ठीक है। तो रमन साहब ने कहा कि देखो ध्यान से, रमन साहब ने कहा जो लॉर्ड रेले साहब ने कहा था ना कि कोई लाइट एब्जॉर्ब करेगा मीडियम पार्टिकल और उसको री रेडिएट करेगा और री रेडिएट करेगा एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की, ठीक है। उन्होंने देखा कि ये एक्सपेरिमेंट लैब में किया उन्होंने, लैब में उन्होंने क्या किया, एक मॉलिक्यूल लिया जिसका साइज बड़ा था, वेवलेंथ पार्टिकल की छोटी थी, सॉरी लाइट की छोटी थी, उस लाइट को पास कराया। पास कराने से क्या होगा, लाइट का स्कैटरिंग हुई, स्कैटरिंग होने से उसकी इंटेंसिटी देखी और उसकी फ्रीक्वेंसी देखी। तो रेले के हिसाब से एक फिक्स फ्रीक्वेंसी की लाइट मिलनी चाहिए, लेकिन रमन साहब ने देखा कि कुछ लाइट उनको ऐसी दिखी जिनकी फ्रीक्वेंसी इससे ज़्यादा थी।
और कुछ लाइट उसमें जो स्कैटर्ड लाइट, कुछ लाइट ऐसी थी जिनकी फ्रीक्वेंसी इससे कम थी, ज़्यादा भी थी, कुछ की कम भी थी। जिसकी ज़्यादा थी उसका नाम दिया एंटी स्टोक्स लाइन। जिनकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा थी ये वाली लाइट जो, इनको उन्होंने कहा anti Stokes line, anti Stokes line, ठीक है। <coughs> जिनकी कम थी उनको कहा स्टोक्स लाइन, जिनकी कम थी उनका क्या नाम दिया उन्होंने, स्टोक्स लाइन। अब क्यों हो रही है अभी हम बता रहे हैं, स्टोक्स लाइन, ठीक है। और ये जितनी भी लाइन्स हैं इनको रमन लाइंस कहा उन्होंने, रमन लाइंस कहा, और इस इफेक्ट को उन्होंने कहा रमन इफेक्ट, रमन इफेक्ट। इसके लिए उनको नोबेल प्राइज भी दिया गया था। बाद में इसी काम की वजह से 1954 या भारत जब आज़ाद हुआ इसके बाद भारत रत्न को से इनको सम्मानित किया गया था। लफड़ा क्या था, ये कहना क्या चाहते थे, ऐसा क्यों हुआ, जरा सावधान। ये कह रहे होता क्या है, देखिए ध्यान से समझिएगा। लाइट रे आई, वेवलेंथ कैसी थी उसकी, कम थी, मीडियम पार्टिकल बड़ा था, लाइट रे उस पार्टिकल के अंदर एंट्री कर गई, पार्टिकल के मॉलिक्यूल ने क्या किया, उसे एब्जॉर्ब कर लिया, एब्जॉर्ब करने के बाद क्या किया, उसको री रेडिएट कर दिया, ठीक है। तो जब री रेडिएट कर दिया तो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की लाइट निकलनी चाहिए थी, लेकिन कुछ लाइट फ्रीक्वेंसी ज़्यादा थी, कुछ की फ्रीक्वेंसी कम थी। फ्रीक्वेंसी डिसाइड कौन करता है, एनर्जी। फ्रीक्वेंसी ज़्यादा बोले तो एनर्जी। ज़रा समझिएगा, सावधान। रमन साहब ने कहा, बाद में लिखिएगा, कि जब लाइट रे आई तो लाइट रे की अपनी फ्रीक्वेंसी थी और मीडियम के पार्टिकल भी क्या कर रहे थे, ऑसिलेट कर रहे थे, ठीक है। अब मान लिया मीडियम के पार्टिकल की एनर्जी कम है, ठीक, और लाइट रे इसमें गिरी, एनर्जी इसकी ज़्यादा थी, गिरी, तो मीडियम पार्टिकल ऑलरेडी थका हुआ है, तो थोड़ी सी एनर्जी उसने क्या किया, एब्जॉर्ब कर लिया। थोड़ी सी एनर्जी किससे एब्जॉर्ब कर लिया, लाइट रे से एब्जॉर्ब कर लिया। और एब्जॉर्ब करने के बाद अब एनर्जी नहीं थी, वीकनेस महसूस हो रही थी ना, और बाद में कहा हमने ले लिया बिटिया तुम जाओ, और उस रे को स्कैटर्ड कर दिया। तो जो स्कैटर्ड लाइट निकल के आई उसकी एनर्जी कम हो गई, ज़्यादा होगी, कम हो गई। समझ में बात नहीं आई। दूसरा तरीका क्या था, जब लाइट रे अंदर आई तो मीडियम पार्टिकल ऑलरेडी गुस्से में बैठा हुआ था। अब कुछ लोग बड़े गुस्से में बैठे हुए, बिल्कुल बिल्कुल तपे हुए बैठे हुए, ठीक, और आप मजाक के मूड में कुछ कह दीजिए, अब थोड़ा काम करता नालायक बहुत ज़्यादा बोलते हो, इडियट, ऐसा होता है कभी नहीं होता है। जैसे कोई तपा हुआ बैठा, आप मजाक के मूड में, अब वो मजाक के मूड में तो नहीं है, ठीक है। तो बोले जब मान लिया वो इलेक्ट्रॉन जो था वो किस स्टेट में था, एक्साइटेड स्टेट में था, लाइट आई, लाइट रे आई अपनी एनर्जी को लेकर के, लाइट रे अपनी एनर्जी को लेकर के आई, किसको देना है? इलेक्ट्रॉन को। इलेक्ट्रॉन लेकर के कहाँ पर जाना है? एक्साइटेड स्टेट में। और ऑलरेडी कहाँ पर है? ठीक है, वो तो ऑलरेडी कहाँ लौट के आना है? ग्राउंड स्टेट में। लाइट रे आई मिली, I am wanting to give you energy, के अपना घुसो अपना काम करो, मैं खुद इतनी दे ले, हमसे भी एनर्जी ले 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 जा। लाइट रे को अपनी एनर्जी दे दी, अपना कहाँ पर आ गया? ग्राउंड स्टेट में। लाइट रे उसको लेकर के बाहर निकल आई, एनर्जी बढ़ जाएगी नहीं बढ़ जाएगी? तो ये तरीका वहाँ पर होता है। दूसरी तरीके से समझ लीजिएगा, देखिएगा कोई वाइब्रेशन कोई कर रहा है, झूला झूल रहा है, वाइब्रेशन है, ठीक है, और एक लाइट रे है वो भी वाइब्रेशन कर रही है, ठीक है। अब झूला ऐसे आ रहा है और लाइट रे ऐसे भिड़ रही है उससे आकर के, मतलब मीडियम पार्टिकल ऐसे वाइब्रेट कर रहा है और लाइट ऐसे आकर के फोटान एंट्री मारा, ठीक है। अब फोटान इसकी एनर्जी, फोटान की एनर्जी कम हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी? कम हो जाएगी ना, तो टकरा के आप चले जाएंगे ऐसे, तो एनर्जी आपकी कम हो गई, फोटान बाहर निकल गया, एनर्जी उसकी क्या हो गई? तो एक तो ये कंसेप्ट होता है। दूसरा क्या हो गया, ऐसे मीडियम के पार्टिकल वाइब्रेट कर रहे हैं, यानी मीडियम के पार्टिकल, और फोटान भी वाइब्रेट करके वह गिर गिर रहा है, और फोटान ऐसे आया और ये मीडियम पार्टिकल टक्कर मार दिया उसने और फोटान बाहर निकल गया, तो उसकी एनर्जी, तो ये कंसेप्ट वहां पर होता है। तो ये रमन साहब ने देखा था, ठीक है। अब जब रमन साहब ने देखा तो एक कॉम्पटन साहब थे, बोले हम देखिए, हम देखिए, हम देखिए, तो कॉम्पटन इफेक्ट आ गया। नाम सुना होगा आपने अगर कभी सुना हो तो। एक है कॉम्पटन इफेक्ट, कॉम्पटन इफेक्ट ये आपके सिलेबस में नहीं है, ध्यान रखिएगा। कॉम्पटन साहब ने कुछ नहीं किया, उन्होंने लाइट रे नहीं डाली, उन्होंने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव डाली, ईएम वेव डाली। अरे यार EM wave, light ray EM wave तो होती है, लेकिन उन्होंने किसी पार्टिकल में नहीं डाली, चार्ज पार्टिकल पे डाला उन्होंने। किस पर? चार्ज पार्टिकल पे डाला, चार्ज्ड पार्टिकल पे डाला, और वही इफेक्ट देखा जो रमन साहब ने देखा था। चूंकि कॉम्पटन ने देखा था तो इसी को कॉम्पटन इफेक्ट कहा गया। नहीं समझे? मतलब रमन साहब में लाइट रे मीडियम में गिर रही थी, मीडियम अनचार्ज था, तो लाइट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है ना, तो कॉम्पटन साहब ने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को डाला किसमें? इलेक्ट्रॉन पे, प्रोटॉन पे, चार्ज पार्टिकल पे डाला, ठीक है, और उस पर वही इफेक्ट देखा जो रमन साहब ने देखा था, इसीलिए इसको क्या कहा गया? कॉम्पटन इफेक्ट। कैसा लगा ये? बढ़िया था। रमन इफेक्ट आप क्या नहीं है, कॉम्पटन इफेक्ट आप क्या नहीं है, एंटी स्टोक्स लाइन नहीं है, स्टोक्स लाइन नहीं है, कुछ नहीं है आपके यहाँ, ठीक है। केवल बताया इसलिए गया है क्योंकि एक कंसेप्ट है इसलिए बताया गया है, ठीक है। आप स्कैटरिंग को जो इलास्टिक नॉन इलास्टिक बताया गया ना, उसको आप एक तरीके से कोलिजन समझ लीजिएगा हो रहा है कि भाई एनर्जी चेंज होना है जिसमें कि इन इलास्टिक होता है, तो एनर्जी चेंज किस में होगा? जिसके अंदर कोई लड़ाई दंगा हो। और लड़ाई दंगा कब होगा? जब मीडियम के अंदर वो लाइट रे जाए, इसका मतलब मीडियम पार्टिकल कैसे हों? बड़े हों, और लाइट रे छोटे वेवलेंथ की हो। अब बड़े वेवलेंथ की लाइट होगी तो ऐसा नहीं होगा। अब इसके कुछ इफेक्ट होते हैं, उन्हें तो आप डेली लाइफ में जानते हैं। ब्लू कलर स्काई का क्यों होता है समझ गए कि लाइट रे जब आती है, it mix mixture of seven colours, जब लाइट रे मीडियम पार्टिकल पे गिरती है तो जिनका वेवलेंथ कम होता है ब्लू का, उसकी स्कैटरिंग ज़्यादा होती है, इसलिए वो ज़्यादा हमको दिखाई पड़ता है। मतलब एक रेड लाइट गिरी, वो हमारी आंख पे जा रही है, लेकिन एक ब्लू लाइट गिरी और उसको मीडियम पार्टिकल ने एब्जॉर्ब करके दस डायरेक्शन में भेज दिया, तो हमको दस गुना वो लाइट दिखाई पड़ रही है, दस डायरेक्शन से आ रही है ना, इसलिए हमको ब्लू दिखाई पड़ता है। दूसरा होता है redness, reddishness of, reddishness of sunset and sunrise. Sunset sunrise में क्या होता है भाई, सनसेट और सनराइज समय हमें सूर्य लाल क्यों दिखाई पड़ता है? होता क्या है कि भाई ये सनसेट इस प्रकार से हमारी अर्थ होती है, है ना, और सनसेट समय सूर्य यहाँ और यहाँ सन, सनराइज समय होता है और हम यहाँ पर होते हैं, ठीक है। तो लाइट रे को चूंकि बहुत दूर, बहुत ये आपका एटमॉस्फेयर होता है, ठीक है, ये आपका एटमॉस्फेयर होता है, तो लाइट जब यहाँ से इधर आती है ना, ऐसे आती है मान लिया, तो रास्ते में क्या होता है, स्कैटरिंग होती है। तो स्कैटरिंग बोले तो एनर्जी कम हो गई उसकी, ठीक है। तो जो आपका वायलेट या ब्लू कलर है वो ज़्यादा दूरी तय नहीं कर पाता है, तो जिस चूंकि बहुत दूरी तय करनी है ना, तो जिसकी स्कैटरिंग कम होती है वो हमारे तक पहुंच जाती है। किसकी स्कैटरिंग कम होती है, इसलिए रेड कलर हमको दिखाई पड़ता है सनसेट और सनराइज में। क्लाउड अपीयर्स वाइट, क्लाउड का साइज बड़ा होता है, क्लाउड का साइज बड़ा होता है, उसमें बड़े बड़े मीडियम पार्टिकल्स होते हैं, तो लाइट जब उसके अंदर जाती है तो स्कैटरिंग वहाँ भी होती है, लेकिन हर कलर की स्कैटरिंग हो जाती है, तो फिर हमको कैसा दिखाई पड़ता है, mixture of all the colours, इसलिए वो वाइट दिखाई पड़ता है। डेंजर सिग्नल्स आर रेड, तो सिंपल सी बात जानते हैं कि लाल कलर की स्कैटरिंग कम होती है, वो दूर तक अपना रास्ता तय करता है, इसलिए डेंजर सिग्नल को हम रेड, ऐसा ऐसा कहा जाता है गांव में कि सांड जो है लाल कलर दे के दौड़ा लेता है, उन्नाव वाला तो यहाँ का नहीं दौड़ाता है, किसको किसको दौड़ाएगा, एक को दौड़ाए, दो को दौड़ाए, सब देखो लाल पहने चली जा रही, तो दौड़ाना बंद कर दिया। लेकिन बायोलॉजी वाले कहते हैं कि जानवर कलर ब्लाइंड होते हैं, क्यों, तो कैसे दौड़ा लेता है, तो इसका मतलब पुराने लोग हम लोगों को चूतिया बना रहे थे, ठीक है। तो ऐसा होता नहीं है, और फिर सांड है वो तो किसी को दौड़ा सकता है। तो ये चीज़ें समझ में आ गई। तो कैसा लगा चैप्टर? बढ़िया है, ठीक है, उसको कर लीजिएगा।